Rishi Kapoor जन्म 4 सितंबर उन्नीस सौ बावन हिंदी फिल्मों के एक अभिनेता हैं। Rishi Kapoor एक भारतीय फिल्म अभिनेता, फिल्म निर्माता और निर्देशक है। वह एक बाल कलाकार के रूप में काम कर चुके हैं। उन्हें बॉबी के लिए 1974 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार और साथ ही 2008 में फिल्म फेयर लाइफटाइम अचीवमेंट पुरस्कार सहित अन्य पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। उन्होंने उनकी पहली फिल्म में शानदार भूमिका के लिए 1971 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्राप्त किया। व्यक्तिगत जीवन Rishi Kapoor स्वर्गीय राज कपूर के बेटे और पृथ्वीराज कपूर के पोते हैं। परंपरा के अनुसार उन्होंने भी अपने दादा और पिता के नक्शे कदम पर पैर रखते हुए फिल्मों में अभिनय किया और वे एक सफल अभिनेता के रूप में उभर आए। मेरा नाम जोकर यह उनकी पहली फिल्म है जिसमें उन्होंने अपने पिता के बचपन का रोल किया, जो किशोर अवस्था में अपने टीचर से ही प्यार करने लगता है, परंतु बॉबी फिल्म में वे बतौर अभिनेता के रूप में दिखाई दिए। Rishi Kapoor और नीतू सिंह की शादी 22 जनवरी 1980 में हुई थी। इनके दो बच्चे हैं, रणबीर कपूर जो कि एक अभिनेता है और रिधिमा कपूर जो एक ड्रेस डिजाइन है। करिश्मा कपूर और करीना कपूर इनकी भतीजियां हैं। फिल्मी करियर फिल्मी परिवार से होने के कारण Rishi Kapoor हमेशा से ही फिल्मों में अभिनय करने की रुचि रखते थे। उन्होंने भी अपने दादा और पिता के नक्शे कदम पर पैर रखते हुए फिल्मों में अभिनय किया और वे एक सफल अभिनेता के रूप में उभर आए। 1970 में बनी फिल्म मेरा नाम जोकर यह उनकी पहली फिल्म है जिसमें उन्होंने बाल कलाकार के रूप में अपने पिता के बचपन का रोल किया, जो किशोर अवस्था में अपने टीचर से ही प्यार करने लगता है। हालांकि इससे पहले वह श्री 420 में छोटे बच्चे के रूप में नजर आ चुके हैं, जिसकी शूटिंग के लिए नरगिस को ऋषि को बहुत सी चॉकलेट देकर मनाना पड़ा था। Rishi Kapoor ने बॉलीवुड में बतौर एक्टर 1973 में फिल्म बॉबी से किया था। इस फिल्म में उनके अपोजिट डिम्पल कपाड़िया थीं। ऐसा माना जाता है कि राज कपूर ने अपने बेटे Rishi Kapoor को लॉन्च करने के लिए बॉबी बनाई थी। इस बात की हकीकत बताते हुए Rishi Kapoor ने कहा कि मेरा नाम जोकर की असफलता के बाद राज कपूर के आर्थिक हालात बिगड़ चुके थे।
जिसकी वजह से वह एक टॉप स्टार को फिल्म के लिए साइन नहीं कर पाए थे। ये फिल्म सुपरहिट हुई थी, जिसके लिए Rishi Kapoor को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार मिला। Rishi Kapoor ने अपने करियर में 1973 से 2000 तक बानवे फिल्मों में रोमांटिक हीरो का किरदार निभाया है। इन्होंने बतौर सोलो लीड एक्टर इक्यावन फिल्मों में अभिनय किया है। Rishi Kapoor अपने जमाने के चॉकलेटी हीरोज में से एक थे। ऋषि के साथ रिश्ते की शुरुआत के समय नीतू इंडस्ट्री में जगह बनाने की कोशिश में थीं, जबकि ऋषि एक सफल अभिनेता थे। नीतू और ऋषि की पहली फिल्म जहरीला इंसान थी। प्रमुख फिल्में 1970 मेरा नाम जोकर, 1973 यादों की बारात, बॉबी 1975 राजा, रफ्फू चक्कर 1976 कभी कभी बारूद, लैला मजनू, रंगीला रतन 1977 चला मुरारी हीरो बनने, अमर अकबर एंथोनी, दूसरा आदमी 1978 नया दौर, पति पत्नी और वो, बदलते रिश्ते, फूल खिले है गुलशन गुलशन उन्नीस सौ उनासी, झूठा कहीं का, सलाम मेमसाब, सरगम 1980, धन दौलत आपके दीवाने, दो प्रेमी, कर्ज 1981, नसीब जमाने को दिखाना है 1982, प्रेम रोग, ये वादा रहा, दीदार 1983, कुली 1984, दुनिया 1985, सितमगर, जमाना, सागर, तवायफ, रही बदल गए 1986, दोस्ती दुश्मनी, नसीब अपना अपना 1987, सिंदूर, हवालात, प्यार के काबिल 1988, घर घर की कहानी, विजय, हमारा खानदान 1989, घराना, हथियार, बड़े घर की बेटी, चांदनी, खोज 1990, आजाद देश के गुलाम, शेषनाग, अमीरी और गरीबी 1991, रणभूमि, अजूबा, घर परिवार, हिना, बंजारन 1992, हनीमून, बोल राधा बोल, दीवाना 1992, दामिनी, साधना 1993, साहिबा, श्रीमान आशिक, इज्जत की रोटी उन्नीस सौ चौरानवे, घर की इज्जत, प्रेम योग, साजन का घर, ईना मीना डीका उन्नीस सौ पंचानवे, याराना, साजन की बाहों में, हम दोनों उन्नीस सौ छियानवे, दरार, प्रेम ग्रंथ उन्नीस सौ सत्तानवे, कौन सच्चा कौन झूठा उन्नीस सौ निन्यानवे, जय हिंद 2000, कारोबार, राजू चाचा 2001, कुछ खाती कुछ मीठी 2002, ये है जलवा 2003, कुछ तो हैं, तहजीब 2004, हम तुम 2006, फना 2007, ओम शांति ओम, नमस्ते लंदन 2008, थोड़ा प्यार थोड़ा मैजिक, हल्ला बोल 2009, प्यार आजकल, दिल्ली 6, चिंटू जी 2011, Patiala house, tell me ओ खुदा 2012, जब तक हैं जान, अग्निपथ 2013, बेशर्म, औरंगजेब 2015, शादी पुलाव 2016, सनम रे और कपूर एंड सन्स।